जम्मू में राजनाथ सिंह की दो टूक, पाकिस्तान को कश्मीर रट से कुछ नहीं मिलेगा, बोले राजनाथ। पीओके की मांग भारत में करो शामिल। मणिपुर पर पीएम और गृह मंत्री अमित शाह की अहम बैठक, ताजा हालात की दी जानकारी, बोले राजनाथ जल्द सुधरेंगे हालात। अमेरिका और मिस्र के दौरे के बाद दिल्ली लौटे पीएम, एयरपोर्ट पर शानदार स्वागत। बाइडेन ने वीडियो में कहा ये दोस्ती बड़ी मजबूत। दिल्ली में बिजली भाव में महंगाई का करंट, दस फीसदी का इजाफा, केजरीवाल सरकार का बयान, केंद्र के रवैये के चलते बढ़ाने पड़े दाम। और दिल्ली में नकाबपोश लुटेरों पर सियासी चोट, बोले केजरीवाल एलजी हमें सौंपे अब सुरक्षा, सामने आई लुटेरों की सीसीटीवी तस्वीरें। नमस्कार, TNP news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ जावेद अली। बुलेटिन का आगाज बड़ी खबर के साथ करेंगे। गुजरात के मोरबी गांव में बड़ा हादसा हुआ है। आपको बता दें, गैस सिलेंडर गोदाम में लगी भीषण आग, मौके पर पहुंची दमकल की कई गाड़ियां। तो एक बड़ा हादसा यहां पर देखने को मिला है। गुजरात के मोरबी गांव में फिलहाल यह हादसा हुआ और गैस सिलेंडर गोदाम में भीषण आग लग गई। हालांकि फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची हैं और आग को बुझाने की आ, कोशिश लगातार की जा रही है। हालांकि अभी तक कोई जान माल का नुकसान की किसी तरह की कोई खबर सामने नहीं आई है, लेकिन भीषण आग जो है वो देखने को मिली है गुजरात के मोरबी गांव में। फिलहाल ये बड़ा हादसा हुआ है, गैस सिलेंडर गोदाम में भीषण आग लग गई। हालांकि किसी के हताहत होने की कोई खबर सामने नहीं आई है, लेकिन बड़ा हादसा गैस सिलेंडर गोदाम में आग लगने के कारण यह हुआ है। उधर यूपी के सिद्धार्थनगर में छत्रपति शाहू जी महाराज की एक सौ उनचासवीं जयंती समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह में सपा के राष्ट्रीय महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य ने शिरकत की। लोहिया कला भवन में आयोजित कार्यक्रम में सपा के कार्यकर्ताओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इस मौके पर स्वामी प्रसाद मौर्य ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि शाहू जी महाराज के योगदान को याद किया। इस दौरान मौर्य ने मोदी और प्रदेश की योगी सरकार पर जमकर हमला बोला। मौर्य ने महंगाई और बेरोजगारी का जिक्र करते हुए दो हज़ार चौबीस में मोदी सरकार को हटाने का आह्वान किया। मौर्य ने कहा कि इनके पाप का घड़ा भर चुका है जो अब फूटने वाला है।
से आज पूरे देश का नौजवान बेरोजगारी का दंश झेल रहा है। भाजपा शासन में सरकारी नौकरियाँ गायब हो गई हैं। भूले बिसरे कभी कोई जगह आई भी तो भ्रष्टाचार की बलिदी चढ़ जाती है। महँगाई आसमान पर है। भाजपा सरकार के पहले जो डीजल छप्पन रुपये लीटर था, सौ के पास पहुँच गया। जो पेट्रोल पैंसठ रुपये लीटर था, सौ के पार पहुँच गया। जो खाना बनाने वाला गैस सिलेंडर ढाई सौ रुपये में था, बारह सौ रुपये पहुँच गया। और साथ ही साथ आज जिस तरीके से महँगाई की मार से देश की जनता त्रस्त है, स्वाभाविक रूप से परिवर्तन की बयार चल पड़ी है। जीएसटी का दुरुपयोग हो रहा है, जाँच के नाम पर लघु एवं मध्यम व्यापारियों से धनुगाही चल रही है। लोकतंत्र को दबाने के लिए, विपक्षी आवाज़ को कुचलने के लिए ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का दुरुपयोग किया जा रहा है। यहाँ तक कि ये आज़ादी के बाद पहली असफल और ऐसी सरकार है जो राष्ट्र राष्ट्रीयकृत संपत्तियों को बेच रही है, उद्योगपतियों के हवाले कर रही है। पूर्व की केंद्र की सरकारें निजी क्षेत्रों का राष्ट्रीयकरण क्या करती थी, जिससे रोजगार सृजन के रास्ते बढ़ते थे, नौजवानों को सरकारी नौकरियाँ मिलती थी। ये उल्टी गंगा बहा रही है, ये सरकारी विभागों को उद्योगपतियों के हवाले कर रही है, जिससे कि नौजवानों को भविष्य में मिलने वाली सरकारी नौकरियाँ भी न मिल सकें। तो स्वाभाविक रूप से आज देश की राष्ट्रीय संपत्तियों को बेचना सरकार की असफलता, विफलता का सबसे जीता जागता नमूना है।
उधर केंद्रीय संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने जटिल सटीक सेमीकंडक्टर तकनीक का डेमो दिया। बता दें कि जिस माइक्रोन टेक्नोलॉजी को भारत में लाया जा रहा है, केंद्रीय संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि भारत में बनी पहली सेमीकंडक्टर चिप अगले साल दिसंबर तक आ जाएगी। उन्होंने कहा कि देश में चार पाँच सेमीकंडक्टर संयंत्र एक साल के अंदर स्थापित होने की संभावना है।
ये वेफर है, ये वाला एक वेफर है। इस वेफर में बारीकी से नैनोमीटर, नैनोमीटर का मतलब आप आँख से नहीं देख पाएँगे इसको, अगर नाखून की नोक अगर हम लें, उसका एक करोड़वा बारीकी से वन करोड़ टाइम्स बारीक, इतना बारीक, इतना छोटा इसके अंदर चिप्स होती हैं। इस वेफर के अंदर बीस हजार से ज्यादा चिप्स हैं, ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा चिप्स हैं। इतना सा वेफर दिखता है ये, लेकिन इसके अंदर ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा चिप्स हैं। इनको, इस वेफर को फिनिश करना।
और विदेशी दौरे से लौटते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिंसाग्रस्त मणिपुर के हालात जाने। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सोमवार को सुबह सुबह पीएम आवास पहुंचे। मणिपुर में हिंसा के चलते हाल बेहद खराब है। शाह ने पीएम को ताजा हालात की जानकारी दी। मणिपुर में हिंसा की स्थिति को देखते हुए इंटरनेट पर बैन को जो है वो 30 जून तक उसकी तारीख बढ़ा दी है। आपको बता दें, मणिपुर के सीएम एन बीरेन सिंह ने रविवार को दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह की मणिपुर की स्थिति की जानकारी दी। वहीं सीएम सिंह ने कहा कि राज्य और केंद्र सरकारें हिंसा को काफी हद तक कंट्रोल करने में सक्षम है। गृह मंत्री ने आश्वासन दिया है कि केंद्र मणिपुर में शांति वापस लाने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं।
So that the normalcy can be restored in the state of Manipur. That's the thing. Opposition will always demand, good or bad, that doesn't bother. Always demand the ruling party, chief minister should resign, ruling party government is bad. It is a natural for the Congress. Nothing to say. I will take a meeting very soon. Immediate effort of the Honorable Home, uh, Home Minister Amit Shah ji is to restore peace and normalcy in the state of Manipur first. That is the first priority.
और भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण सिंह के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे पहलवानों ने आंदोलन खत्म करने की घोषणा कर दी है। उन्होंने कहा है कि अब अपनी लड़ाई सड़क के बदले अदालत में लड़ेंगे। ये लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक न्याय नहीं मिल जाता, लेकिन अब सड़क पर दंगल नहीं होगा। इसकी जानकारी महिला पहलवान साक्षी मलिक, विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया ने ट्वीट करके दी। पहलवानों के अचानक इस फैसले से उनका समर्थन करने वाली खाप पंचायतों और किसान संगठनों को बड़ा झटका लगा है। वहीं सांसद बृजभूषण ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि इस मामले में अदालत अपना काम करेगी, अदालत का काम फैसला मान्य होगा। तो बृजभूषण सिंह की गिरफ्तारी को लेकर जिस तरह से लगातार जो किसानों का और पहलवानों का और खाप पंचायत लगातार बृजभूषण की गिरफ्तारी को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन आज पहलवानों ने ट्वीट के जरिए जानकारी दी है कि अब ये प्रदर्शन सड़कों पर नहीं होगा, अब अदालत के जरिए ये लड़ाई लड़ी जाएगी।
प्रकरण अदालत में है, अदालत के विचाराधीन है, अदालत अपना काम करेगी।
और नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर गृह मंत्री अमित शाह ने देशवासियों को संबोधित किया। गृह मंत्री ने कहा कि ड्रग्स के विरुद्ध लड़ाई लड़ रहे हमारे सभी एजेंसियों को मन से बधाई देना चाहता हूं। पीएम मोदी के मार्गदर्शन में गृह मंत्रालय ने नारकोटिक्स के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई है। आज उसके सफल परिणाम देखने को मिले हैं। हमारा संकल्प है कि हम भारत में नारकोटिक्स का व्यापार नहीं होने देंगे और न ही भारत के माध्यम से ड्रग को विपक्ष के किसी और देश में जाने देंगे। तो साफ तौर पर गृह मंत्री अमित शाह ने नारकोटिक्स को लेकर यह बात कही कि विश्व के किसी देश में हम इस ड्रग्स को नहीं जाने देंगे। जीरो, जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाते हुए उन्होंने नारकोटिक्स को बधाई भी दी और साफ तौर पर अपना बयान में ये कहा कि नशीली दवाओं के दुरुपयोग पर पूरी तरह से बैन लगाया जाए। नशीली दवाओं के दुरुपयोग के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय साफ तौर पर उन्होंने अपने अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया, जिसमें नारकोटिक्स को बधाई देते हुए गर्व भी करने की बात कही। तो नशीली दवाओं के दुरुपयोग के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये मनाया गया, जिसमें साफ तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तो गृह मंत्री अमित शाह ने ड्रग्स को लेकर, नशीली दवाओं को लेकर साफ तौर पर नारकोटिक्स को बधाई दी और उन्होंने कहा कि हम देश के या पूरे विश्व में कहीं भी नशीली पदार्थों का प्रयोग नहीं होने देंगे और तस्करी के खिलाफ लगातार कार्य किया जा रहा है।
मित्रों, आज 26 जून को नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर मैं ड्रग के विरुद्ध लड़ाई लड़ रही हमारी सभी एजेंसियों को मन से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं। यह अत्यंत हर्ष की बात है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो इस बार भी अखिल भारतीय स्तर पर नशा मुक्त पखवाड़ा का आयोजन कर रहा है।
उधर पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने मुसलमानों के अधिकार के सवाल पर जवाब दिया है। मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा है कि भारत में सभी वर्ग सुरक्षा और समृद्धि के संकल्प को महसूस कर रहे हैं, कहीं कोई भेदभाव की बात नहीं है। उन्होंने कहा कि हमारे प्रधानमंत्री को दुनिया के तमाम देश सम्मानित कर रहे हैं और ये 143 करोड़ देशवासियों का सम्मान है।
भारत बैशिंग ब्रिगेड से प्रभावित लोगों को हिंदुस्तान के इस देश की समृद्धि, सुरक्षा और समावेशी सशक्तिकरण के की जो ज़मीनी हकीकत है उसको देखने के लिए हिंदुस्तान की ज़मीन को देखना होगा। अगर आप भारत बैशिंग ब्रिगेड के दुष्प्रचारों के आधार पर भारत को बदनाम करने का हिस्सेदार, भागीदार बनेंगे तो निश्चित तौर से कोई उसे स्वीकार नहीं करेगा। आज नरेंद्र मोदी जी के शासनकाल में Development with dignity, empowerment without discrimination, सम्मान के साथ विकास और बिना भेदभाव के सशक्तिकरण का एक बहुत ही स्वर्णिम माहौल और अवसर बना है। आज इस देश में जहां पर समाज के सभी वर्गों, आखिरी पायदान पे खड़े हुए व्यक्ति की आंखों में खुशी और जिंदगी में खुशहाली लाने के लिए नरेंद्र मोदी जी मजबूत संकल्प के साथ, परिश्रम के साथ परिणाम में उसको बदल रहे हैं।
चलिए इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें, जहां पर बराक ओबामा पर निर्मला सीतारमण ने तंज कसा है। ओबामा ने साफ तौर पर पीएम मोदी पर लगाए थे आरोप। ओबामा शासन में मुस्लिम देशों पर बरसाए गए बम। पीएम मोदी के अमेरिका यात्रा के दौरान अमेरिका की पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा की ओर से साफ तौर पर पीएम मोदी को लेकर बयान दिया गया। अब वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पलटवार किया है। उन्होंने बराक ओबामा पर निशाना साधते हुए कहा कि जिनके शासन में छह मुस्लिम देशों पर बम बरसाए गए हों, उन, उनके आरोपों पर कैसे भरोसा करें। गौरतलब है कि बराक ओबामा ने अल्पसंख्यकों पर हमले को लेकर पीएम मोदी पर निशाना साधा था, जिसको लेकर अब निर्मला सीतारमण ने पलटवार किया है। तो बराक ओबामा पर निर्मला सीतारमण का तंज, जिस तरह से पीएम मोदी के अमेरिका और मिस्र दौरे को लेकर बराक ओबामा ने साफ तौर पर आरोप लगाया था, जिसके बाद अब निर्मला सीतारमण ने बराक ओबामा पर साफ तौर पर तंज कसते हुए पलटवार किया है।
यूनाइटेड स्टेट्स के विषय में हम अच्छा फ्रेंडशिप चाहते हैं, मगर उधर से भी भारत के रिलीजियस टॉलरेंस के ऊपर एक यूएससीआईआरएफ है, उनके कमेंट्स आ जाता है। राष्ट्रपति जी ने कुछ बातें बोल रहे हैं, जहां शायद छह देशों के खिलाफ, जहां मुस्लिम पॉपुलेशन डोमिनेंट है, बॉम्बिंग हुई उन्हीं के कालों में, सीरिया से लेकर के यमन के लेकर के सऊदी के लेकर के इराक इराक के लेकर के बॉम्बिंग नहीं हुआ।
और दिल्ली के इंडिया गेट और रिंग रोड को आपस में जोड़ने वाली प्रगति मैदान टनल में लूट की वारदात सामने आई है। मोटरसाइकिल पर सवार दो बदमाशों ने हथियारों के बल पर पुरानी दिल्ली के रहने वाले कारोबारी से दो लाख रुपए लूट लिए। अब इस लूट का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें साफ दिख रहा है कि टनल में लुटेरों ने कैसे सरेआम बेखौफ होकर इस लूट को अंजाम दिया। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और बदमाशों की तलाश करना शुरू कर दिया है। प्रगति मैदान में हुई लूट पर सीएम केजरीवाल ने एलजी से इस्तीफे की मांग की है। सीएम केजरीवाल ने कहा कि अगर केंद्र सरकार दिल्ली को सुरक्षित नहीं कर पा रही है तो इसे हमें सौंप दे।
उधर यूपी के सहारनपुर में प्रशासन लॉ एंड ऑर्डर को कायम रखने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब जिलाधिकारी और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने संयुक्त रूप से जिला कारागार का निरीक्षण किया। आकस्मिक निरीक्षण के दौरान जेल के बंदियों को मिलने वाली सुविधाओं और सुरक्षा व्यवस्थाओं को उनकी चेकिंग की गई और संबंधित कर्मचारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए। आपको बता दें कि सुरक्षा व्यवस्था को चाक चौबंद रखने और जेलों की सुरक्षा को लेकर प्रशासन द्वारा ये कदम उठाए गए हैं। उधर सहारनपुर के गंगोह में करीब 15 दिन से चल रहा विवाद फायरिंग तक पहुँच गया है, जिसमें एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर गोलीबारी कर दी। इस फायरिंग में एक युवक घायल हो गया। जानकारी के मुताबिक कुछ दिनों पहले कुत्ते को मारने को लेकर यह विवाद शुरू हुआ था, जिसके बाद विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत फायरिंग तक पहुँच गई। उधर फायरिंग कर रहे शख्स ने वीडियो जारी करके धमकी भी दी। उधर लखीमपुर खीरी में पुलिस की लापरवाही से एक शख्स को छह महीने की जेल की सजा काटनी पड़ गई। आपको बता दें, जानकारी के मुताबिक आरोपी की सात साल की सजा काटने के बाद रिहाई हुई थी, लेकिन पुलिस की लापरवाही से उसे फिर छह महीने की जेल काटनी पड़ गई। लेकिन जैसे ही मामले का खुलासा हुआ तो उसे फौरन रिहा करने के आदेश जारी किए गए। उधर जेल से रिहा हुए शख्स ने जेल से बाहर आने पर खुशी जताई है।
सन नौ में चौदह तारीख को छूट करके आए। चौदह तीन को छूट करके आए। उसके बाद में हाई कोर्ट गए। वहाँ से तलबी आई तो हाई कोर्ट गए। हाई कोर्ट में हमने जज साहब के साथ पेश होकर के हमने कहा कि श्रीमान जी हम पूरी सज़ा काट करके सेंटर से आए हुए हैं। तो बोले जाओ, दस्तखत करवा लिया। बोले जाओ। दस साल के बाद में, बारह साल के बाद में फिर पड़ी ये तारीख। तो तारीख पंद्रह तारीख थी, तेरह को हमको सी जी एम साहब के यहाँ गिरफ्तार कर लिया गया।
राजनारायण उर्फ रामू हैं बंदी, ये आज अभी तत्काल हाई कोर्ट के आदेश पर रिहा हुए हैं। 2003 पे इनके पर दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज हुआ, जिसमें ये इनको 2003 में सजा हो गई। उन्नीस सौ अट्ठानवे में दर्ज हुआ और 2003 में इनको सजा हो गई। इसी दौरान इन्होंने एक अपनी अपील भी हाई कोर्ट में सजा के खिलाफ किया, लेकिन इनको जो है उस वक्त दो जिला कारागार सेंट्रल जेल बरेली भेज दिया गया और 2009 में इनकी सजा पूरी होने पर ये रिहा कर दिए गए, लेकिन वो अपील पेंडिंग रही। कमियों की वजह से इन्हों किन्हीं कारणों से इन्हें वहाँ से जो स्टेटस रिपोर्ट मांगी गई, उसमें स्टेटस रिपोर्ट इस बात की मांगी जाती है कि बंदी जिंदा है या मर गया है, लेकिन पुलिस ने यहाँ से ये रिपोर्ट भेज दी कि वो मकान बेच के चला गया है।
जी।
उधर हिमाचल प्रदेश में मानसून कहर बनकर बरपा रहा है। भारी बारिश और बादल फटने की घटनाओं की वजह से कई जगहों पर सैलाब ही सैलाब दिखाई दे रहा है। भारी बारिश और बाढ़ की वजह से राज्य में अलग अलग जगहों पर कम से कम छह लोगों की जान चली गई। वहीं लोगों की संपत्ति को भी भारी नुकसान पहुंचा है। कई जगहों पर पुल टूट गए और मकान जो है वो ढह गए। इसके अलावा कई प्रमुख सड़कें बंद हो गई। चंडीगढ़ मनाली हाईवे के भी तीन जगहों पर बंद होने की सूचना है।
जैसे कि आपको मालूम है, लगभग तीन दिन से जो है मानसून हिमाचल में दस्तक दे चुकी है। अभी हमें जो रिपोर्ट आ रही है कि बहुत जगह में हैवी रेन्स की सूचनाएँ मिल रही हैं। बहुत सारे हमारे जो है जगह में फ्लैश फ्लड आ रहे हैं, कहीं पे रॉक फॉलिंग की भी घटनाएँ हो रही हैं। अभी तक पिछले तीन दिनों में मानसून के ऑनसेट के बाद से छह लोगों की जो है डेथ हुई है और लगभग दस लोग जो है इंजर्ड हुए हैं। हमारे 303 जो है जानवर हैं उनका नुकसान हुआ है।
उधर असम में बाढ़ की स्थिति लगातार बनी हुई है, जिसके कारण लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बाढ़ से अभी तक चार लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हो चुके हैं। एक आधिकारिक रिपोर्ट में ये जानकारी दी गई है कि नौ जिलों में चार लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। हालाँकि जलस्तर कम होना शुरू हो गया है। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अधिकारी ने कहा कि राज्य के कई हिस्सों में इस साल की बाढ़ की पहली लहर में अब तक तीन लोगों की जान भी चली गई है। एएसडीएम की रिपोर्ट के अनुसार बक्सा, बारपेटा, दरांग और धुबरी, गोलपारा, कामरूप, लखीमपुर और नलबाड़ी और उदलगुरी जिलों में चार लाख सात हजार सात सौ से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। बक्सा, बारपेटा और सोनितपुर, धुबरी, कामरूप और कोकराझार, नलबाड़ी, दक्षिण सालमारा और उदलगुरी में बड़े पैमाने पर मिट्टी का कटाव देखा गया। करीमगंज में भी भारी बारिश के कारण भूस्खलन की घटनाएँ सामने आई हैं। तो बाढ़ के चलते असम में जो है हालात बद से बदतर बने हुए हैं। चार लाख से ज्यादा लोग जो हैं वो अब तक बाढ़ से प्रभावित हो चुके हैं। लेकिन दुखद बात यह है कि इस बाढ़ के चलते तीन लोगों की जान भी चली गई। तो कहीं पेड़, कहीं बिजली के खंभे और किस तरह से पानी तेज बहाव के साथ बह रहा है वो देख सकते हैं आप। आगे बढ़ेंगे। आपातकाल के 48 साल पूरे होने पर सपा के महासचिव शिवपाल यादव ने इशारों ही इशारों में बीजेपी पर निशाना साधा। शिवपाल ने बीजेपी सरकार की तुलना आपातकाल के दौर से की है। शिवपाल ने ये सब ट्वीट करते हुए लिखा है। और क्या कुछ शिवपाल ने बीजेपी के लिए लिखा, रिपोर्ट के जरिए दिखाते हैं आपको।
अड़तालीस सालों के बाद एक बार फिर आपातकाल की यादें ताजा हो गई हैं। सालों पहले लगे आपातकाल ने न केवल मौलिक अधिकारों को समाप्त किया था, बल्कि देश पर तानाशाही लागू कर दी थी। जिस तानाशाही में हमारे आईने को महज एक किताब में तब्दील कर दिया था, लोगों की आवाज दबाने के लिए जेलों का सहारा लिया गया। ये सब हुआ था आजाद भारत में, जब देश में कांग्रेस की सरकार थी और इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री हुआ करती थी। तब सत्ता और सत्ता के भविष्य को बचाने के लिए जो कदम उठाए गए वो आज भी आलोचना का विषय बने हुए हैं। आपातकाल के काले शासन को याद करते हुए सपा को महासचिव शिवपाल यादव ने ट्वीट करते हुए निशाना साधा है। शिवपाल ने लिखा कि 25 जून 1975 को तत्कालीन केंद्र सरकार द्वारा लगाया गया आपातकाल भारतीय लोकतंत्र का सबसे दुखद अध्याय था। जो लोग कभी आपातकाल का विरोध कर रहे थे, आज वही सत्ता में बैठकर देश को तानाशाही की ओर ले जा रहे हैं। वह जनता पर घोषित आपातकाल थोपे हुए हैं। आपातकाल के विरुद्ध उठे हर स्वर को नमन। शिवपाल ने ये सभी बातें बीजेपी पर निशाना साधते हुए कही। उन्होंने नाम भले ही ना लिया हो, लेकिन इसका इशारा बीजेपी की ओर ही था, क्योंकि समाजवादी पार्टी बीजेपी पर लंबे वक्त से तानाशाही चलाने का आरोप लगाती आ रही है। लेकिन ये वही शिवपाल हैं जिनके भतीजे अभी बीते दिनों पटना की महाबैठक में शामिल होने पहुंचे थे। खास बात यह है कि इस बैठक में अधिकतर वो नेता शामिल हुए थे जो आपातकाल का जमकर विरोध कर रहे थे, और अब ये सभी दल विपक्षी एकता के लिए कांग्रेस के समर्थन को जरूरी बता रहे हैं। बहरहाल महाबैठक के बाद अब जब सभी विपक्षी दल कांग्रेस से मतभेद बुलाकर उसका समर्थन मांग रहे हैं, लेकिन ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ये वही दल हैं जो वक्त वक्त पर कांग्रेस की नीतियों पर सवाल खड़े करते हैं। Bureau report, TNP news. चलिए फिलहाल के लिए बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।